हलो दोस्टो शड़ी मोड में आपका श्वागत है बिहार द्रोगा मुख परिक्षा 2020 बिहार सब इंस्पेक्टर मेंस एक्जाम 2020 लगभग 50,000 स्टूडेंट इंतिजार कर रहेगी कब एक नाया नोटिस आएगा जिसमें बताया जाएगा कि आपका मुख परिक्षा कब होने बहुत से लोग लगे हुएं तयारी में और इसी बीच में एक अलग अलग फॉल्स आपको न्यूज और नोटिस को सर्कुलेट किया जा रहा है तो मैं इसी पर आज वीडियो बनाने वाला हूँ कि क्या आपको नौवंबर में दो नौवंबर या एक नौवंबर को आपका एक्जाम होने वाला है या उस दिन तक आपको डेट अस्थागित कर दिया गया है क्या यह नोटिस ऑफिसियल ही या फेक है कैसे पाचानियेगा तो चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं सुरू सले के अन तक बने रही है तो आपको सारा समझ में आ जागा crystal clear तो यहां पर सकते हैं कि 01-2019 के अंतरगत यह वेकेंसी आया था और यहीं आपको सर्कुलेट किया जा रहा है नोटिस आप देख सकते हैं इसमें और इसमें यह क्या बताया गया है कि जो सफल अभ्यार्थी है उनकी सुंक्त मुख लिखित परिक्षत दिनांक 23-08-2020 को अउयिद कराई जान पर हमें इंफर्म कीजिए दस दिन में जो कि दस दिन दिन दिया गया था लेकिन दस दिन के अंदर किये पटना की डियम के नहीं किये अभी कोई नहीं जानता ठीक अब जिस तरह से स्थेति खराब है तो ये तो पूसिबल है नहीं कि अगस्त में एक्जाम आपको कंड़क्ट कराया जा सकता है मुख परिचा क्योंकि मुख परिचा जभी कंड़क्ट कराया जा सकता है जब करोना से अच्छा निजाद पा लिया हूँ या ट्रेन का परिचालन बस के परिचालन अच्छे से हो अब तो फिर से भी लोगडाउन लाग हूग हो गे बिहार में 31 धुलाई अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इसमें फिर आगला का है कि वर्तमान में लगाये गए ओ लोगडाउन तिनांग तेश आठ दोजर बिस को प्रस्तावित मुख परिक्षा दो नौमबर यहाँ पर आप देखिएगा दो नौमबर दिया हुआ है दो नौमबर दोजर बिस तक अ अगली सी जब भी अपको इस्तिती की संधा की जाएगी अगर इस्तिती बेर होगा दो अगली सी में घो सड़ा की जाएगी यह सरकुलेट किया जा रहा है मैं यह बता दूं कि सरासर फोल्स millennials सरासर फेक है अब यह कैसे खेक है मैं इसका भी आपको एक्जांपल देने वाला का है कि कभी भी बीपी एससी के वेव साइड पर आएगा आप यहां पर देख लीजे यह बीपी एससी बिहार पब्लिक सफ ओडिनेट सर्विस कमिशन जो की बिहार द्रोगा का एक्जाम कंड़क्ट कराता है यहां पर अब देख सकते हैं कि कभी भी आएगा तो यह PDF में आता है अब यह बात छोड़िए यहां पर यहां पर यहां पर यह वाला नूटीस आप डाउन्वोड करें यहां पर दिखेंगा तोब करने लगेगा। यहां पर दिखिये इसमें क्या बताया गया है कि 01219 इसमें भी वहीं बताया गया था कि जो 26 2020 को आइजित कराना जाना परस होने वाला है लेकिन 26 अपरील को यह बताया गया थे कि मुख परिक्षा होने वाला है पकाइदा नूटिस निकाल कर आप देखिएगा तो नीचे आप जाएएगे स्क्रोल करकर तो आप देख लीजिए ठीक यह बताया गया था तो यह दिमाग में लगाईएगा अब यहाँ पर दिया हुआ है नीचे वाला पढ़िएगा ता आपका दिमाग एतम क्लियर हो जाएगा पतिके बरतमान में लगाएगे लौक डाउन के कारण दिनांग 26 चार्द हजर 20 को प्रस्तावित मुख परिक्षा अगले अस्तिति की समीक्षा के परिक्षा की अगली तितिति की घ यहां गया है कहां किया गया है अब कभी भी घुसड़ा किया गया तो ऐसे भी आप पता कर सकते कि जो मैं पीछे दिखाया वह फेक है यह वाला आप मैंने जो दिखाया यह फेक है ऐसे भी आप पता कर सकते हैं फिर तीसरा नमबर हम आपको बताते हैं सामने एक दम से थे वालाब ये वाला ये वाला ये वाला है तो यह कभी भी नहीं हो सकता है कि अलग-अलग वालग फॉन्ट साइज का उपयोग किया गया थे यह कभी नहीं होगा या आप पिछले notice से भी compare कीजिएगा इस notice से आपको तो देखिए सभी का font size same है यहाँ पर देखिए इसका भी same है ठीक इसका भी same है इसका भी same है तो सभी का same है ठीक और इससे साथ पता चलता है कि यह official है और भी तरीका है पता लगाने के लिए official है कि un-official है मैं आपको बताने वाल सकते हैं तो यह कभी भी आपके पास notice आता है ना तो कभी भी उसमें अगर font size में different आता है माल लिजे कि अगर हिंदी में अगर यह लिखा हुआ है और बीच में कुछ न कुछ वर्ट का different होता है ठीक तो ऐसे भी आप लगा सकते हैं कि यह फॉल्स नियूस और फेक नियूस है लेकिन अवनुमान यह लगाया जा रहा है कि जल्दी अयोग अपना कोई एक notice निकाल कर बताएगा कि जो अभी लड़के पेनिक में है जो की दरोगा के तैयारी के में लगे हैं लेकिन पता नहीं उनको कभी एक्जाम होगा जो कि बाहर सभी लोग आने वाले हैं तो ट्रेन का परिचालन संभव हो पाएगा सेंटर अगर इदाज़त देता है तभी आपको यह एक्जाम कंड़क्ट कराया जाएगा तो अभी तैयारी में अपना लगे र यहां पर हमें यहीं बताने वाला हूं कि आप लोग मत पढ़िए अपने पढ़ाई में तैयारी में लगे रही है जब भी नियूज आता है ओफिसल मैं जरूर वीडियो बना कर बताता हूं आपको यूटूब अपलोड करता हूं और उसके जंकारी देता हूं तो वीडियो कोशिस कीजिएगा ठीक वीडियो अच्छा लागत लाइक कीजिएगा वीडियो देशने आपको बहुत धन नमात